आपका पहला सवाल है, स्टैचू ऑफ यूनिटी को कितने किलोमीटर दूर से देखा जा सकता है? आपके ऑप्शंस हैं ए बारह kilometre, B पंद्रह kilometre, C दस किलोमीटर, डी बीस किलोमीटर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए बारह किलोमीटर। आपका दूसरा सवाल है, भारत में पहला फोन कब लॉन्च किया गया था? आपके ऑप्शंस हैं ए उन्नीस सौ बानवे में, बी उन्नीस सौ अट्ठानवे में, सी उन्नीस सौ पचानवे में, डी उन्नीस सौ नब्बे में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचानवे में। आपका तीसरा सवाल है, भारतीय संविधान में कितनी भाषाएं हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए बीस, बी पच्चीस, सी बाईस, डी सत्ताईस। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी बाईस। आपका चौथा सवाल है, निम्न में कौन सा जानवर रात को भी देख सकता है? आपके ऑप्शंस हैं ए हाथी, बी गाय, सी चीता, डी कुत्ता। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चीता। आपका पांचवा सवाल है, निम्न में कौन सा पक्षी पीछे की ओर उड़ सकता है? आपके ऑप्शंस हैं ए तोता, बी हमिंग बर्ड, सी गौरैया, डी उल्लू। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी हमिंग बर्ड। दोस्तों, ये दुनिया की सबसे छोटी चिड़िया भी है। आपका छठवां सवाल है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ए बाईस मार्च, बी आठ मार्च, सी अट्ठाईस फरवरी, डी छब्बीस जनवरी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी अट्ठाईस फरवरी।
आपका सातवां सवाल है, रोटी किस गैस के कारण फूलती है? आपके ऑप्शंस हैं A oxygen, B carbon dioxide, C nitrogen, D hydrogen. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कार्बन डाइऑक्साइड। आपका आठवां सवाल है, किस देश में पांच सूर्य दिखाई देते हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए रूस, बी चीन, सी भारत, डी जापान। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी चीन। आपका नौवां सवाल है, विश्व का सबसे जहरीला सांप कौन सा होता है? आपके ऑप्शंस हैं ए रैटल स्नेक, बी अजगर, C king cobra, D pit viper. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी किंग कोबरा। आपका दसवां सवाल है, किस फल के बीज में जहर पाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ए आम, बी नारियल, सी सेब, डी जामुन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी सेब। आपका ग्यारहवां सवाल है, मनुष्य की लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं A thiamine, B ptyalin, C pepsin, D trypsin. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी टाइलिन। आपका बारहवां सवाल है, मानव शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां पाई जाती है? आपके ऑप्शंस हैं ए 525, बी 639, सी 600, डी 206। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी छह सौ उनतालीस। आपका तेरहवां सवाल है, लाल रंग का गुलाब हरी रोशनी में कैसा दिखाई देगा? आपके ऑप्शंस हैं ए काला, बी हरा, सी लाल, डी पिंक।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, काला। आपका चौदहवां सवाल है, किस देश ने चांद पर कपास का पौधा उगाया था? आपके ऑप्शंस हैं ए, अमेरिका, बी, रूस, सी, भारत, डी, चीन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, चीन। आपका पंद्रहवा सवाल है, भारत के किस राज्य में सबसे अधिक चाय की खेती की जाती है? आपके ऑप्शंस हैं A, Kerala, B, Jammu Kashmir, C, Assam, D, Uttarakhand. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, असम। आपका सोलहवां सवाल है, ऐसा कौन सा शहर है जो मात्र एक दिन के लिए भारत की राजधानी बना था? आपके ऑप्शंस हैं A, Ambala, B, Bhopal, C, Allahabad, D, Lucknow. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, इलाहाबाद। आपका सत्रहवां सवाल है, पाकिस्तान का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं ए, भैंसें, बी, मारखोर, सी, बकरी, डी, चीता। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, मारखोर। आपका अठारहवां सवाल है, मनुष्य के शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं ए, फेफड़ा, बी, हृदय, सी, लीवर, डी, अग्नाशय। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, लीवर। आपका उन्नीसवां सवाल है, बैटरी के अंदर किस एसिड का उपयोग किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं A, hydrochloric acid, B, sulphuric acid, C, nitric acid, D, acetic acid.
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी सल्फ्यूरिक एसिड। आपका बीसवां सवाल है, इनमें से कौन सी धातु सिर्फ भारत में पाई जाती है? आपके ऑप्शंस हैं ए एल्यूमिनियम, बी तांबा, सी अभ्रक, डी हीरा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी अभ्रक। आपके लिए सवाल है, भारत के किस शहर को सपनों का शहर कहा जाता है? आपके ऑप्शंस हैं A Bengaluru, B Chennai, C Kolkata, D Mumbai. दोस्तों, इसका सही जवाब आप लोग कमेंट करिए। धन्यवाद।